Good evening dear students, आइए आज की क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं फिर कुछ इंपॉर्टेंट idiom and phrases जिनको लेकर के हमारे एग्जाम्स में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। डायरेक्ट तरीके से भी पूछ लेते हैं कि कोई एक idiom देगा, उसका एक मीनिंग दे देगा और तुमसे पूछेगा इसका मीनिंग का मतलब क्या है, इस idiom का मतलब क्या है। कभी क्या होता है कि idiom आपको ऑप्शन में देगा और उसका जो मीनिंग है, उस idiom का जो मीनिंग है उसको क्वेश्चन बना के देगा। तो आप किसी भी तरीके से आपको अगर idiom का मीनिंग पता है तो आप आंसर निकाल लेंगे, ठीक है। या फिर इनडायरेक्ट वे में आपको कोई पैसेज में idiom दे देगा, उस idiom का मीनिंग पूछ लेगा तुमसे कि इस idiom का मीनिंग क्या है पैसेज के थ्रू, ठीक है। या फिर उस पैसेज में जो हम कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं उस क्वेश्चन को भी हम अगर मीनिंग नहीं समझ पाएंगे idioms की तो फिर हम उन क्वेश्चन को भी अच्छे से आसानी से सॉल्व नहीं कर पाएंगे, कहीं ना कहीं हमसे गलती होने के चांसेस हमसे रहेंगे, ठीक है। तो उन्हीं सब बातों को ध्यान रखते हुए हम idioms की सीरीज़ पर काम कर रहे हैं ताकि हम कुछ इंपॉर्टेंट idioms आपके साथ डिस्कस करें जो एग्जाम्स में अक्सर पूछे जाते हैं, पूछे जाते रहेंगे। तो इन्हीं एग्जाम इन्हीं एग्जाम्स को पॉइंट ऑफ व्यू करते हुए हम idioms को डिस्कस कर रहे हैं और आप लोग भी हमारे साथ में डिस्कस करेंगे, ठीक है, और करते रहिएगा। देखो, पहला idiom आपके सामने है, क्या लिखा हुआ है, हैंग टुगेदर। हैंग टुगेदर जो idiom है इसका मीनिंग क्या होता है? हैंग टुगेदर का मतलब होता है, हैंग टुगेदर जो idiom है इसका मतलब होता है आपका एक दूसरे के साथ में कंफर्म कर लेना, ठीक है, एक दूसरे से कंफर्म कर लेना। जैसे कोई डिसीजन देना है तो एक दूसरे से कंफर्म होना। जैसे कोई जज लोग हैं वो आपस में डिसीजन कोई देना चाह रहे हैं, तो अगर डिसीजन देना चाह रहे हैं तो आपस में पहले कंफर्म कर लेंगे, कंफर्म ईच अदर। तो इसका मतलब यही हमारा मीनिंग सही जाएगा, ठीक है। Let us move to the next idiom. Next idiom है हार्ड बॉइल्ड। हार्ड बॉइल्ड कोई पर्सन है, हम कहते हैं he was a hard boiled person. Hard boiled person का मतलब एक ऐसा पर्सन जो बहुत हार्डन्ड है। हार्डन्ड का मतलब बहुत सख्त है, बहुत मतलब कह सकते हैं हार्ड एंड फास्ट रूल्स हैं उसके, उसके जो रूल्स हैं, उसके जो रूल प्रिंसिपल्स हैं वो बहुत हार्ड एंड फास्ट हैं, सख्त। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, हार्डन्ड। फिर अगला idiom क्या आपके सामने है, गेट कोल्ड फीट, ठंडे पैर हो जाना। गेट कोल्ड फीट इसका मतलब है ठंडे पैर हो जाना। ठंडे पैर हो जाने का मतलब है डर जाना, ये एक idiom है, ठीक है। भीगे पैर हो जाना, ठंडे पैर हो जाना, तो इसको बोलते हैं टू बी ऑफरेड, डर जाना, ठीक है, घबरा जाना, ये मीनिंग है। अगला idiom की तरफ हम लोग चलते हैं, देखते हैं अगला idiom कौन सा है। अगला idiom है make no bones about. Make no bones about का जो मीनिंग होता है वो आपका होगा कि किसी भी चीज़ को तुरंत मान लेना, किसी भी चीज़ को तुरंत स्वीकार कर लेना। कुछ आपने कहा, कुछ आपने किया, उस बात को रेडली मतलब इमीडिएटली एडमिट कर लेना, स्वीकार कर लेना, मान लेना कि हाँ हमने ऐसा कहा था, ऐसा किया था, तो इसको बोलते हैं मेक नो बोन्स अबाउट।
फिर चलते हैं आगे, turn out crabs. Turn out crabs का मतलब होता है कि क्रैप्स को प्रोड्यूस करना। क्रैप्स को प्रोड्यूस करने का मतलब है, क्रैप्स मतलब केकड़े टाइप के जानवर जो होते हैं, जीव होते हैं, उनको प्रोड्यूस करना। इसका मतलब केकड़े निकलने की कगार पे आ गया, मतलब जो की चीज़ें बनाएगा उससे बहुत लिटिल इंपॉर्टेंस आएगा, उसका कोई इंपॉर्टेंस ज़्यादा नहीं होगा। तो इसका मतलब फेलियर की तरफ बढ़ रहा है, वो लगातार फेलियर की तरफ बढ़ रहा है। तो ये आंसर क्या हो जाएगा इसका, एंड इन फेलियर। अगला इडियम है आपके सामने डेविल्स एडवोकेट। डेविल्स एडवोकेट का मतलब डेविल के बारे में एडवोकेसी करना, सपोर्ट करना। एडवोकेट मतलब सपोर्टर। तो एक पर्सन है, उसने मान लीजिए कि पर्सन ए ने पर्सन बी के खिलाफ कोई केस किया, ठीक है, बी जो है उस क्रिमिनल है, उसके खिलाफ किसी व्यक्ति ने केस किया, तो कोई बी की तरफ से ए के ऊपर केस कर रहा है, तो इसका मतलब बी की तरफ से ए के बारे में, मतलब ए के बारे, ए के ऊपर केस कर रहा है, उसको हम बोलेंगे कि वो प्रेजेंट अ काउंटर आर्गुमेंट। वो क्या कर रहा है, काउंटर आर्गुमेंट दे रहा है, उसके खिलाफ में बोल रहा है। ए ने बी के खिलाफ अगर केस किया तो बी ने ए के खिलाफ केस कर दिया, या ए के खिलाफ कुछ बोल रहा है, तो उसको बोलेंगे प्रेजेंट अ काउंटर आर्गुमेंट। ये आंसर है। अगला इडियम आपके सामने है, वो ये है लिली लिवर्ड। ये अभी एसएससी सीजीएल का जो एग्जाम हुआ था, एसएससी सीजीएल, ठीक है, 2023 प्री एग्जाम जो हुआ था अभी, उस प्री एग्जाम में ही आपका इडियम आया था। एक पेपर, किसी पेपर सेट, पेपर सेट था, उस पेपर सेट में आपका लिली लिवर्ड आया था, शायद फर्स्ट शिफ्ट का ही पेपर रहा होगा, उसी में आपका लिली लिवर्ड पूछा गया, इसका मीनिंग क्या होता है। तो लिली लिवर्ड का मतलब होता है कॉवर्ड व्यक्ति, कायर व्यक्ति, ठीक है। तो इसका अगर ऑप्शन के हिसाब से देखेंगे, कॉमिकल का मतलब होता है ह्यूमरस पर्सन, जो बहुत हंसी मजाक के मूड में रहता है, ह्यूमरस होता है वो, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, not brave, ये आंसर है, ठीक है। फिर अगला इडियम आपके सामने है the dog days. The dog days idiom का मतलब होता है कुत्ते का दिन। कुत्ते के दिनों को हम अगर बात करें तो इसका मतलब है काफी गर्मी से भरे हुए दिन, ठीक है। ये एक इडियम है, इसका मतलब होता है the hottest days, the hottest days, गर्मी के दिन, काफी गर्मी के दिन, ठीक है, ये हम बोलेंगे। सबसे ज्यादा गर्मी जब पड़ती है तो उनको हम बोलते रहते हैं द डॉग डेज, ठीक है। अब अगला इडियम आपके सामने क्या है, गो अबेगिंग। गो मीनिंग होगा go in vain, go in vain, go in vain, ठीक है। आ गैला डे, गैला डे मतलब था प्रसन्न चित्त दिन, प्रसन्नता से भरा हुआ दिन, काफी खुशहाली हो जिस दिन, काफी अच्छा आपको फील हुआ हो, कुछ अच्छा हुआ हो, जिसको लेकर काफी खुश दिखाई पड़ रहे हैं, तो इसका मतलब a day of merry making, a day of merry making, इसका मतलब ये होता है। तो अ गैला डे मतलब a day of merry making, go a begging का मतलब गो इन वेन, किसी चीज का व्यर्थ हो जाना, ठीक है।
तो ये भी हमने 10 इडियम आज की क्लास में डिस्कस किए। इसी तरीके से और idioms हम डिस्कस करते रहेंगे। आप लोग हमारे साथ में जुड़े रहिए, इस तरीके से अपना सपोर्ट देते रहिए, ठीक है। Thank you.